हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है flavours tube में। तो आज हम आए हैं एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, और आज हम Paneer के साथ एक बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस और मज़ेदार रेसिपी आज हम बनाएंगे। तो Paneer Chilli विद Gravie आज हम बनाने वाले हैं। तो ग्रेवी वाले chilli paneer आज हम बनाएंगे। तो बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस और सिंपल ये रेसिपी है। तो चलिए इसे बनाने का प्रोसेस हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम Paneer को थोड़ा सा मैरिनेट कर लेंगे। तो इसके लिए हम Paneer का एक क्यूब हम लेंगे। इसमें हम डालेंगे नमक, लाल मिर्च पाउडर, Black Pepper Powder, थोड़ा सा tomato sauce, chilli sauce, soya sauce, ginger garlic paste और Corn Flour. इसे अच्छी तरह से इसके ऊपर हम रब कर लेंगे और इसे 15 से 20 मिनट रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। और फिर आप इसे या तो थोड़ा सा ज़्यादा तेल में डीप फ्राई कर सकते हैं, नहीं तो शैलो फ्राई कर सकते हैं, ग्रिल कर सकते हैं। मैं यहाँ से ग्रिल कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा एक ग्रिल पैन में या फ्राइंग पैन में आप Oil ले लें और इसे सभी साइड से बारी बारी पलटते हुए क्रिस्प गोल्डन ब्राउन कलर आ जाने तक आप इसे फ्राई कर लें। तो बहुत ही अच्छा जब गोल्डन ब्राउन मार्क्स इसके ऊपर आ जाए, सभी साइड से थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए, तब तक हमें इसे शैलो फ्राई करना है। तो जब ये फ्राई हो जाए फिर हम इसे निकाल कर साइड में रख लेंगे और इसके छोटे-छोटे पीसेस हम काट लेंगे। अब हम इसका जो ग्रेवी है उसे बनाने का प्रोसेस हम स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए आप क्या करें, कुछ वेजिटेबल्स हम लेंगे, जैसे कि प्याज, Capsicum और Spring Onions. इन्हें हम cubes में, छोटे-छोटे डाइस में, स्लाइस में हम काट लेंगे और इसे जो मैरिनेड है, जिससे हमने Paneer को मैरिनेट किया था, उसमें हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। जो बचा हुआ मैरिनेड है उसमें जो वेजीज हैं उसे हम मिक्स कर लेंगे ताकि मैरिनेड का फ्लेवर वेजिटेबल्स में आ जाए। अब हम ग्रेवी बनाएंगे। तो इसके लिए एक दूसरे फ्राइंग पैन में हम तेल ले लेंगे। इसमें हम डालेंगे Green Chillies, Ginger और गार्लिक। इसमें हम डालेंगे Capsicum, Spring Onions और प्याज, जिन्हें हमने मैरिनेड में कोट किया था, और इसे थोड़ी देर हम सौटे करेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Salt, sugar, red chilli powder और Black Pepper Powder और थोड़ा सा Ginger Garlic Paste. फिर हम इसमें डालेंगे Tomato Sauce, Chilli Sauce, Soya Sauce और थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर पानी में मिक्स करके कॉर्नफ्लावर स्लरी वो हम इसमें डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम कुक होने देंगे। तो जो वेजीज़ हैं वो ज़्यादा मतलब पकनी नहीं चाहिए, इसमें थोड़ा सा उनका क्रंच रहना चाहिए। जो प्याज, Capsicum और Spring Onions है एकदम उन्हें हमें फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा जब उनका कच्चा टेस्ट इसमें रहता है तो वो अच्छा रहता है। तो इसे हम कुक करेंगे अच्छी तरह से। और जो ग्रेवी है उसकी कंसिस्टेंसी आपको कितनी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डालें। तो यहाँ जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी गाढ़ी रहती है, तो थोड़ा सा रिड्यूस होने तक हम इसे कुक करेंगे। और जब अच्छी तरह से इसमें कलर आ जाए फिर हम इसमें जो Paneer के cubes, हमने जो grilled paneer या फ्राइड Paneer के छोटे-छोटे cubes काटे थे वो हम इसमें में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से इस ग्रेवी में हम टॉस कर लेंगे, इसे कोट कर लेंगे ताकि ग्रेवी का फ्लेवर भी Paneer में आ जाए। तो इन सभी चीज़ों को हम लगभग 10 से 12 मिनट तक लो और मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। फिर 10 से 12 मिनट बाद हमारा जो Paneer Chilli Gravy है वो एकदम बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे और एंजॉय करेंगे। तो दोस्तों हमारा Paneer Chilli Gravy एकदम बनकर रेडी हो गया है और मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो रेसिपी है वो ज़रूर पसंद आई होगी और इसे आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल flavours tube को सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक्स, अपने सजेशंस नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। तो हम फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।